शब्द विचार। शब्द। नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखिए। गमला, हाथी, उपवन। ऊपर दिए गए चित्रों के अलग अलग नाम हैं, जैसे पहला चित्र गमले का है, दूसरा चित्र हाथी का तथा तीसरा चित्र उपवन का है। इससे हमें पता चलता है कि एक, विभिन्न वर्णों के सार्थक मेल से शब्द बनते हैं। दो, शब्दों का प्रयोग करके हम वाक्य बनाते हैं। एक या एक से अधिक वर्णों का सार्थक समूह ही शब्द कहलाता है। यह भी कह सकते हैं कि किसी न किसी अर्थ का बोध कराने वाला वर्ण समूह ही शब्द है। निम्नलिखित शब्दों को समझिए। प, आ, न, ई, पानी, क, अ, म, अ, ल, अ, कमल, फ, उ, ल, अ, द, आ, न, अ, फूलदान। पद। वाक्य में प्रयुक्त शब्द पद कहलाता है। वाक्य में एक से अधिक पद होते हैं, जैसे एक, मोहित अखबार पढ़ रहा है। पांच पद। दो, संजीव अपनी बहन से मिलने गया। छह पद। तीन, काव्या ताजमहल देखने के लिए चली गई। सात पद। शब्दों के भेद। शब्दों का वर्गीकरण चार प्रकार से किया जाता है। शब्दों का वर्गीकरण अर्थ के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर, रचना बनावट के आधार पर, प्रयोग के आधार पर। यहाँ हम अर्थ एवं उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद समझेंगे। एक, अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर शब्दों के निम्नलिखित दो भेद हैं। एक, सार्थक शब्द। दो, निरर्थक शब्द। एक, सार्थक शब्द। किसी व्यक्ति, वस्तु या अर्थ का बोध कराने वाले शब्द सार्थक शब्द कहलाते हैं, जैसे पुस्तक, रोटी, मकान, सड़क आदि। दो, निरर्थक शब्द। अर्थहीन शब्द अधिकतर सार्थक शब्दों के साथ लिखे या बोले जाते हैं, जैसे चाय वाय, रोटी वोटी, पानी वानी आदि। दो, उत्पत्ति के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के चार भेद हैं। एक, तत्सम शब्द। दो, तद्भव शब्द। तीन, देशज शब्द। चार, विदेशी शब्द। एक, तत्सम शब्द। संस्कृत भाषा के जो शब्द अपने मूल रूप में हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं, ऐसे शब्द तत्सम शब्द कहलाते हैं, जैसे घृत, तृण, दधि, हस्तादि।
दो, तद्भव शब्द। संस्कृत भाषा के वे शब्द जो बदलाव के साथ हिंदी में प्रयुक्त किए जाते हैं, वे तद्भव शब्द कहलाते हैं, जैसे तत्सम, तद्भव, सर्प, सांप, रात्रि, रात, दधि, दही, आम्र, आम, ग्राम, गांव, दंत, दांत, गृह, घर, कार्य, काम, तृण, तिनका। तीन, देशज शब्द। क्षेत्रीय भाषा से हिंदी में आए शब्दों को देशी या देशज शब्द कहते हैं, जैसे लकड़ी, चिड़िया, जूता, घोंसला, झाड़ू आदि। चार, विदेशी शब्द। कुछ शब्द विदेशी भाषाओं से आकर मैक्रॉन हिंदी में प्रयोग किए जाने लगे हैं, ऐसे शब्दों को विदेशी शब्द कहते हैं, जैसे विदेशी भाषाओं के शब्द, अंग्रेजी शब्द, doctor, committee, station, college, pencil, cycle, company आदि। फारसी शब्द, बर्फ, नाशपाती, जमीन, चश्मा, नमक, औरत, बीमार, दुकान, मुफ्त आदि। अरबी शब्द, कमीज, कैदी, गरीब, मालिक, कागज, अमीर, औलाद, तकदीर आदि। पुर्तगाली शब्द, तौलिया, अचार, बाल्टी, अलमारी, साबुन, चाबी, प्याला आदि। तुर्की शब्द, चेचक, कालीन, तोप, कैंची, कुली, बहादुर आदि। हमने सीखा, वर्णों के सार्थक मेल से शब्द बनते हैं। शब्दों के प्रयोग से वाक्य बनाए जाते हैं। वाक्य में प्रयुक्त शब्द पद कहलाता है। अर्थ के आधार पर शब्द के दो भेद हैं। एक, सार्थक शब्द। दो, निरर्थक शब्द। उत्पत्ति के आधार पर शब्द के चार भेद हैं। एक, तत्सम। दो, तद्भव। तीन, देशज। चार, विदेश।